गुड मॉर्निंग चिल्डेन आई रंजित सर यूर इंग्लिस टीचर तोड़े आई अम गूंग तू तीच यू प्रॉम यूर इंग्लिस बूक लेशन थिरी मेरे प्यारे बच्चो मैं आज आप लोगों के क्लास टू का इंग्लिस बूक का तीसरा पार्ट गॉल्डन टेमपल स्वान मंदीर पढ़ाने जा रहा है गॉल्डन टेमपल इस सिट्वेटिज अट अमरिच्चर इन दस स्टेट अप पंजाब स्वान मंदीर पंजाब राज के अमरिच्चर में है इस अज़ सेंटर ओफ लिक्मी मेज पुर्शिक या सिखों का पवित्र तिर्थ अस्थल है या सिखों का बड़ा ही पवित्र धार्मिक तिर्थ अस्थल है जो कि शिख धर्म के मानने वाले शिखों का पवित्र तिर्थ अस्थल केंद्र के रूप में पंजाब के अमरिच्चर में है पंडेशन अफ इस तेम्पल वाज लेट बाय मुस्लिम संथ मियामीर का निव मुस्लिम संथ मियामीर के द्वाराशन फोलो सचार इस्वी में किया गया दा फिप्ट सिख गुरू अर्जुन देव गौट इट बिल्ट और बाद में सिखों के पांचवे गुरू अर्जुन देव ने इस पवित्र धर्मस्थल स्वर्ण मंदिर को बनवाया देन इत्वाज नौन एज हर्मंदीर साहिब तब यह हर्मंदीर साहिब के नम से जाना जाता था हर मंदीर मिन्स थे टेंपल अव गौट और मंदीर का साथिक अर्ट होता है इस्वर का मंदीर इस्वर का घर लेटर ओन महाराजा रंजित सिंग जी गॉट इट रिपेयर बाद में महाराजा रंजित सिंग ने इसे पुना मरम्मति किया फिर से बनवाया यह अल्सो गॉट इट ग्लाइड और उन्होंने इसमें चमक भी दिया उन्होंने इसको सोने का रंग स्वन रंगों से चमकाया इस मंदिर का उम्मर जो है साथ सो पचास ग्राम सोने के रंगों जैसा बना हुआ है सिंस देन और तब से दिस टेमपल केम तू बी नौन एज गोल्डन टेमपल तब से यह मंदिर स्वन मंदिर के नाम से जाना जाता है बच्चो ने जो स्वन मंदिर के बारे में बताया स्वर मंदिर जो की पंजाव राज के अमरिच्चर में एक त्रत्रस्थल केंदर के रूप में अवस्थित है यह सिखों का बड़ा ही पवित्र दर्मस्थल है इसका नीव सन 1640 में मुस्लिम संत मियामीर ने किया था उन्होंने इसका नीव डाला था फिर बाद में सिखों के पाँचवे गुरु अर्जुन देव ने इसे बनवाया तब से यह हर्मंदीर साहिब के नाम से जाना जाता था और यह हर्मंदीर साहिब के नाम से भी जाना जाता है हर्मंदीर का सावदी का अर्थ होता है इस्वर का मंदीर इस्वर का घर बाद में महाराजा रंजित सिंग ने इसको फुनह रिपेयर्ड किया फिर से बनवाया और उन्हों ने सोने के बारिक पत्तियों से सोने के रंगों से इसको रंगा इसलिए या स्वन मंदिर के नाम से जाना जाता है क्योंकि इसका रंग सुनहला रंग है और इस मंदिर का गुम्बर सारे साथ सौ किलो मीटर सोने के बारिक पत्तियों से बना हुआ है और तब से या मंदिर स्वन मंदिर के नाम से जाना जाता है और तबस इस मंदिर का नाम स्वर्ण मंदिर दिया गया The golden temple has four doors स्वर्ण मंदिर में चार दरवाजे है They open in all the four directions ये दरवाजे चारों दिशाओं से ये स्वर्ण मंदिर के सभी दरवाजे चारों दिशाओं से खुलते है There is a tank of holy water around the temple इस मंदिर के आसपास में एक बड़ा ही पवित्र तालाव है The Guru Granth Sahib is kept here यहाँ पर इस मंदिर में Guru Granth Sahib रखा राता है The Guru Granth Sahib is the holy book of Sikh Guru Granth Sahib शिखों के धार्मिक गरंद है Sikh from far and wide come to offer prayers at golden temple दूर दराज के Sikh लोग यहाँ पर इस वर्ण मंदिर में प्रार्थना पूजा प्रार्थना करने के लिए आते हैं They take a holy deep in the pond और वे यहाँ के पवित्र तालाव में ढूपकी लगाते हैं असनान करते हैं स्वर्ण मंदिर में एक चोटा संग्रहाले भी है The sword and the spears of the great Sikh गुरू are kept here महान गुरू का तलवारे और बाले यहाँ पर रखा रहता है There are also some very old books of Sikh history और इतना ही नहीं Sikh धर्म के इतिहास का यहाँ पर पवित्र धर्म गरंत गुरू गरंत साहिब भी यहाँ पर रखा रहता है The golden temple is a very famous temple of India और यह golden temple भारत का बड़ा ही पवित्र मंदिर है और खास करके शिखों का यह बड़ा ही पवित्र धर्मस्थल है जहाँ पर सभी सिख पड़ी आस्था इस्वास और समर्पन के साथ पूजा प्रार्थना करने के लिए आते हैं तो बच्चों इस पार्थ में आपने एक इतिहासिक पवित्र धर्मस्थल स्वर्ण मंदिर के वारे में पढ़ा है जो की पंजाव राज के अम्रित्सर में बना हुआ है इसको आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे या मंदिर हमारे देश का गौरव है इसकी सुन्दरता अगरा ही आकरशक है आप लोग इसे ध्यान से पढ़ेंगे थैंक्स